मद्यपिर्देश के सिफपुरी में बहुजन समाज यानि की ऐसी वर्गी के दो वच्चों को सौचाले सौच के लिए जाते वक्त खेत में उनको पीट-पीट कर लाठी डंडो से मार दिया गया उसके बाद से बहुजन समाज में एक आकरोज की इस्तिती बनी होई है मेरे साथ में संदीब कुमार हैं जो दिल्ली निवर्सिटी के स्टुडेंट हैं सोसल एक्टिविस्ट हैं और बहुजन समाज के मुद्दों पर अपनी बात बेवाकी से रखते रहे हैं संदीब जी किस तरीके से देख रहे हैं ये मामला की एक तरफ सोचाले के बारे में सरकार जो है इतना पुर्जोर अभियान चलाती है और ये कहते हैं सोचाले मुक्त हमने देश को बना दिया वहीं एक मामूली सी इस घटना पर बच्चों की पीट-पीट कर हत्या कर दी जाती है जिस तरीके से हमारे मानने प्रद्दान मंँंतरी जी की अलगी झोजनाए जो सारी जुमलेबाजी थाभित हुई है इससी तरीके से ये कि इन्होंने कहा घरगर सोचाल है तो दलितों के लिए नहीं थे अब बताई है जो ऑनको खेतों में जाकर सोच करना पड़ा और स्वाच कर भी लिया तो वो एक मानसिक्ता दरसाती है कि जो एक मनुवादी मानसिक्ता इसको नाम देंगे उस मानसिक्ता की तहद उन बच्चों पर जो पीट पीट कर आप सोचिए 11 साल के बच्चा और 12 साल की लड़की है उनको बड़ा बहरेमी से पीट पीट कर वहाँ पर हत्या कर दी गई तो उसी को लेकर तीस तारीक को स्विवपुरी में भी धरना केजा जा रहा है जो सुनिल सत्य जी है वो लोग वहाँ पर धरना दलीतो को लड़ाने की साजिस तो नहीं या अने तरीके से लोगों को बढ़काने की साजिसों कई प्रकार की मामूले हर बार सामने आ जाते हैं कि ढलितों को लेकर जातियां कोई भी हों चाहें वह दलिट हो या कोई है लेकर के लिकिन की मानसिक्ता है तो मैंनेकी कई लिखार पूछ पर पर फूछड़ों पर एंदर से मनुवादी अध। और एक आरोपी ने पूछताच में ये बात कहिए कि इसवर का आदेश हुआ है कि राख्छसों का बद करो तो ये जो मांसिक्ता है इसको किस तरीके से देखते हैं ये जो राख्छसों का बदवाली बात कहिए आपने यह वही मांसिक्ता को दर्साता है जो हमारे 5000 सालों से दर चाहांगा नरेंदर मोधी जी से पहले आप सुनते होंगे बाते तो पहले हर बाते ढ benefit की धरम हमारी रच्छा करने के लिए आजका Auss话 दो ओकार हमारी देश की समस्याओं से ज्यादा इमरान खान हमारे यहां पर ज्यादा फेमस है यह आपको देखनों के बिला तो जो दलितों की बच्चों की हत्या हुई है इसको लेकर मैं यही कहूंगा कि यह बहुत ही दुखत गटना है और सरकार के द्वारा लगातार कोशिश की जा रही है कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए हम लोगों ने भी काफी मुहिम चला कर सरकार तक बात पहुचानी कोशिश की है संदीजी हमने देखा है कि आप बहुजन समाच के मुद्दों पर बोलते रहे हैं लिखते रहे हैं एक पिछले जो छे साल का कारेकाल बीजेपी का रहा है म वर्फ लोगते रहें लेकिनमद्देफ्र में तो कॉंग्रेस की सरकार है तो फिर ऐसी इस्तिथी में क्या विकल था कि का राज मीव हिस्तियी ऑए देखिए जिस परकार से मानवर कासी राम साब ने सापनात और नागनात की बात कही थी मैं भी उसी पर हमेसा अडी हूँ बेसक चाहें वो किसी भी किसी भी रूप से हम लोगों के कितने भी सगे बन जाएं लेकिन आप जालतर देखेंगे पार्टियों में उनको जो हमारे चा चाहें वो उनाकांड हो चाहें वो गुजरात में वो माउस्टेच वाला अंदोलन हो या हमारे जो यूवा हैं उनका पकोड़ा रोजगार की आप बात ले लीजिए वो हमने जो सीपी में चलाया था अंदोलन उसके लिए सबसे पहला और आए दिन लगातार दलितों के करते हुए आज तक कभी हम देखते हैं कि बहुजन समाज के बच्चों को तलाब में नहाने की वज़े से मारा जाता है महराष्ट की बीते दिनों पहले घटना आई थी तो इस तरह की घटना आ रही है अब आपने कहा कि सिपुरी में जो है पिरदर्शन करने के लिए आप आ रहे हैं वहाँ पर तो क्या लगता है कि सिपुरी के जो मासूम बच्चे हैं उनके हत्यारों को क्या सजा मिलेगी ऐसे माहौल में तो यही सरकार से भी ही मुहीम करता हूं कि ज्यादा से ज्यादा उनको कड़ी सजा जी जाए उनकी इस तरीके की निर्मम हत्या हुई है उ लेकिन यह महिम के तौर पर एक आंदोलन के रूप में चलाना होगा, क्यांकि यह मानसिक्ता इतनी जल्दी जाने वाली नहीं है, यह मनुवादी मानसिक्ता आदमी के बीतर बिलकुल गुशचुकी है, इस तरीके से गुश चुकी है कि आदमी यह दूसरे को मारने पर उतार ह और नरेंद मोजी जी इसी मनुवादी मानसिक्ता के बने हुए बढ़ावा दे रहे हैं चाहे वो आरेस के कहने पर हो या किसी अन मानसिक्ता के उपर हो चलिए बहुत मश्युक्तिया